आज के हाइटेक जमाने में इंडिया में बहुत से लोगों को, कुरोडों लोगों को ये पता ही नहीं है कि अगर उनका फोन चोरी हो गया है, तो उन्हें क्या-क्या स्टेप फोलो करने चाहिए, बहुत से लोग तो ऐसे हैं, अगर उनका फोन चोरी हो गया, कहते हैं नया नि वहां तो मेरे बात ध्यान में रखना आप भूत बुरी तरह सकते होs दोनद करना जाए जब हमारा फोन्चोरी हो जाता है हम को पेंरे से ले पाते हैं हमको पता होते हुए भी हम पुर्ण नहीं ले पाते हैं इसलिए फोन चोई हो जाने पर पहला काम है पेनिक मत होई सबसे पहले आप अपने फोन नुम्बर पर कोल करके देखिए अगर आपके फोन पर रिंग जा रही है इसका मतलब आपका फोन कहीं छुट गया है या कहीं गिर गया है आप जहां जा गए ते वहां जाके देखिए आपका फोन मिल जाएगा अगर आपका फोन पर गंटी नहीं जा रहे हैं आपका फोन स्वीच ओपा रहा है इसका मतलब आपका फोन चोरी हो चुका है उस जगवाँ पर जाने से अब कोई फाइदा नहीं जहां पर आप गए थे स्टेप आपको सबसे पहले आपक SIM block करवाना क्योंकि SIM के साथ बहुत सारे अकाउंट जुड़ रहते हैं Facebook अकाउंट Google अकाउंट इंस्टा अकाउंट और आपके बैंक अकाउंट debit card credit card बहुत सारे काउंड भी जुड़ रहते हैं इसलिए सबसे पहले आपको अपनी SIM ब्लोग करवाना है मैंने देखा है बहुत सारी लोग मोबाइल चोरी होने के बाद अपनी SIM ही ब्लोग नहीं करवाते यदि किसी के पास आपका SIM चला जाता है तो आपका सबसे पहला काम ये बनता है कि आप जिस कंपनी का SIM कार्ड इस्तेमाल करते हैं उस कंपनी के कस्टमर के के नंबर पे कॉल करके सबसे पहले आपको अपने SIM कार्ड को बंद करवाना है ये बहुत जरूरी स्टेप है अगर आपके पास Android फोन है तो को फोन की सेटिंग में जाना है आपको सर्च करना है फाइंड बाइड डिवाइस ये आपको ओफ मिलता है तो इसको ओन कर देना है यहां से आपको बैक आ जाना है अब आपको प्ले स्टोर में जाना है फाइंड माइड डिवाइस अप्लिकेशन डाउनलोड करना है इसे उसी मेल से लोगिन करना है जिस मेल से आपका फोन लोगिन है इस आइकन के उपर टच करना है यह देखो यहां से आपके phone की location दिखाई दे रही है पले sound भी है और security device भी है और निच्चे get direction भी है ये sum करने के बाद भी अगर आपका phone नहीं मिलता है तो आप समझो आपका phone तो गया और इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने phone को ऐसे ही छोड़ दो आप अपने phone का EMI number को block कराना बहुत जुरूरी है वरना आपके phone का कोई miss use कर सकता है आप बहुत बुरी तरह फस सकते हो येस आपने सही सुना आप बहुत बुरी तरह फस सकते हो इसलिए आपको अपने EMI number को block करवाना बहुत जुरूरी है अगर दोस्तों आपका खोयावा फोन किसी के भी पास है आपने अगर आपके फोन के EMI नंबर ब्लोग करवा दिया है तो वो आपके फोन में किसी भी तरह का SIM यूज नहीं कर सकता और आप ये सब ओनलाइन कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों आपको CEIRGOV.IN की वेबसाइट पर जाना है ये वेबसाइट है Department of Telecommunication की तरफ से यहाँ पर आकर आप अपने फोन का IMI नंबर जो आपका फोन खो गया है उसके आप नंबर बंद करवा सकते हो करने से पहले आपको फुली स्टेशन में FIR दर्ज करवानी होगी आपके खोये वेबफोन की FIR दर्ज के जो रजिस्टेशन नंबर है वो इसमें वेबसाइट में लगेंगे इसलिए इससे पहले आपको FIR दर्ज करवाना ज़रूरी है नेक्स स्टेप में आपको CERGOV.IN की वेबसाइट पर जाना है वहाँ पर आपको स्टोलेंस लेस लोस मोबाइल पर जाना है वहाँ पर आपसे जितनी भी इनफोर्मेशन मांगेगा नाम हो गया एड्रेस हो गया दोनु सिम के नंबर हो गया IMI नंबर हो गया FIR नंबर लिखे फाइल अफलोड करके जितनी इनफोर्मेशन मांगे सारी इनफोर्मेशन देख सब्मिट कर दो यहाँ पर आकर अगर आप रेजिस्टेशन करते हैं तो आपके सारी जानकारे डिपार्टमेंट अप टेली कमनिकेशन के पास पहुंच जाएगी वो आपके फोन के EMI नंबर क को बंद करतेंगे तो इससे आप कम्प्लीटली सेफ हो जाएंगे आपके फ्यूचर में किसी भी तरह की पर कोई प्रोब्लम नहीं होगी आपका फोन जिसके भी पास है वो उस फोन का इस्तेमाल नहीं कर पाएगा तो इससे आपके फोन का मिस्यूज होना कम्प्लीटली ना मुम्किन हो जाएगा फ्योचर में अगर आपका फोन आपको मिल भी जाता है तो आप अपने फोन के EMI नंबर को अनबलोग कर सकते हैं और उसका स्टेटस भी देख सकते हैं इस तरह से आप कंप्लेटली शेप हो पर रहते हैं अगर आपको मेरा वीडियो मोलेजबल लगे इंट्रेस्टिंग लगे हैलब भूल लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना सेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना